हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग मज़े में होंगे और आप लोगों की पढ़ाई जो है वो बहुत अच्छे ढंग से चल रही होगी। तो यहाँ पर मैं एक vacancy के बारे में बात कर रहा हूँ जो कि जिसमें सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि इसमें आखिर टोटल पोस्ट कितनी है, कितनी इसमें vacancy आई हुई है। तो देख सकते हैं अनारक्षित वर्ग में दस हज़ार इक्यासी है, ई डब्ल्यू एस में आपका चार हज़ार अट्ठारह, ऐसे करके यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस vacancy आई हुई है। और इसमें से दिया हुआ है कि ये तो हो गई कुल पदों की संख्या हो गई, और यहाँ पे दिया है पैंतीस परसेंट क्षैतिज आरक्षण के फलस्वरूप महिलाओं के लिए कुल पदों की संख्या तो वो है चौदह हज़ार तिरानवे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं टोटल यहाँ पे vacancy जो है वह चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस, और ये गवर्नमेंट सरकारी vacancy है, कोई प्राइवेट या फिर संविदा पर नहीं है। तो हम सबसे पहले देख लें कि ये कहाँ की vacancy है और क्या इसमें कह रहा है। तो दोस्तों ये बिहार लोक सेवा आयोग की है, नेहरू पथ बेली रोड पटना। और ये आप देख सकते हैं, इसको एक बार पढ़ लिया जाए नोटिफिकेशन अच्छे से। तो कह रहा है कि शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालयों में, ध्यान दीजिए प्राथमिक विद्यालयों में आया है, प्रधान शिक्षक के कुल चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय उम्मीदवारों को, ध्यान दीजिए यहाँ पे सिर्फ स्टेट की बात नहीं है, भारतीय होना चाहिए, भारतीय उम्मीदवारों से विहित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु विस्तृत दिशा निर्देश जो है वेबसाइट पर प्रदर्शित है। तो ये प्रधान शिक्षक के लिए है vacancy टोटल, और ये चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस जो है वो पोस्ट हैं। लेकिन यहाँ पर आपको जो चीज़ जानना है ध्यान से उसको सुनेंगे और उसे देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, पेमेंट वगैरह इसमें दे रखा है नो डाउट। हम यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप योग्य हैं कि नहीं उस चीज़ के बारे में। तो कह रहा है कि कोई भी शिक्षक, कोई भी शिक्षक आयोग द्वारा आयोजित परीक्षा में भाग ले सकता है, बशर्ते उसके पास सरकारी प्रारंभिक विद्यालयों में न्यूनतम आठ वर्षों का शिक्षण अनुभव हो। वह दिनांक एक आठ दो हज़ार चौबीस को अट्ठावन वर्ष या उससे कम की आयु का हो, और या फिर सेवानिवृत्त की आयु साठ वर्ष है, क्योंकि इसकी जो रिटायरमेंट एज है वह साठ वर्ष है, तो कम से कम अट्ठारह वर्ष कम, अट्ठारह वर्ष से कम ही हो, पहली बात। दूसरा उसका, उसको आठ साल का अनुभव हो गवर्नमेंट प्राथमिक विद्यालय में। अब बात करते हैं कि बीएड या फिर डीएलएड। तो ध्यान दीजिए, पहले क्या होता था कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो जिनको आठ साल से या उससे ज़्यादा का अनुभव है और उन्होंने बीएड कर रखा है। तो यहाँ पर इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आपने बीएड कर रखा है या फिर डीएलएड कर रखा है, नो प्रॉब्लम।
बस आपको अगर प्राथमिक विद्यालय में आप कार्यरत हैं और आपको आठ वर्ष का अनुभव है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और ऐसे कैंडिडेट, कुछ कैंडिडेट कहेंगे हमारी तो जॉब लगी ही नहीं है, लेकिन आप यहाँ पर आप जान लीजिए कि ऐसी भी वैकेंसीज आती हैं, आपको वीडियो देखना चाहिए और वहाँ पर क्या उसकी योग्यता है ये सब आपको जान लेना चाहिए। वो आपको अभी नहीं तो बाद में फ्यूचर में काम आएगा। तो यहाँ पे इसका सिलेबस वगैरह दे रखा है और इन सब के लिए आप जो है वेबसाइट पर देख चेक कर सकते हैं, बी I H की वेबसाइट पर, वहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं इसके लास्ट डेट। ध्यान दीजिए, इसका लास्ट डेट बहुत नज़दीक है। सिलेबस आप पहले देख लीजिए, सिलेबस एज it is दे रखा है, उसके बारे में हम बाद में डिस्कस कर लेंगे, बट पहले आपसे फॉर्म फिल करा दिया जाए, आपको फॉर्म का डेट बता दिया जाए। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं इसका जो ऑनलाइन आवेदन है वो 11 मार्च से ही शुरू हो गया है और ये 2 अप्रैल को इसका ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि है। तो अगर आपने ये वीडियो देखा, आप नहीं भर सकते हैं तो आप अपने किसी करीबी को बता दीजिए जिससे कि वह जो है इसका लाभ ले सके, जो प्राइमरी में कार्यरत हों और उन्हें आठ वर्ष का अनुभव हो, तो वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं, लगभग चालीस हज़ार दो सौ सतासी या सैंतालीस वैकेंसी हैं, सैंतालीस। तो ये फॉर्म उनके लिए बेशक है। बाकी अगर आप जॉब नहीं कर रहे हैं नो प्रॉब्लम, बट ये आप देख लीजिए क्योंकि फ्यूचर में आपको जॉब तो करनी ही है, तो वहाँ पर आपको ये जानकारी होनी चाहिए और वहाँ पर आपको ये बेहद काम आएगा बिल्कुल। और चालीस हज़ार दो सौ सैंतालीस vacancy है इसमें। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को सब्सक्राइब करेंगे और नीडी कैंडिडेट को शेयर जरूर करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you and take take care, जय हिंद।